नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल ज्योतिष जतन। माता लक्ष्मी को धन की देवी माना जाता है और भगवान गणेश को विघ्नहर्ता माना जाता है। वे स्वयं रिद्धि सिद्धि के दाता हैं और शुभ लाभ के प्रदाता है और माता लक्ष्मी धन सौभाग्य की प्रदाता है। गणेश भगवान माता लक्ष्मी के दत्तक पुत्र हैं, अतः दोनों देवी देवता मिलकर अपार धन संपदा प्रदान करते हैं, सुख समृद्धि देते हैं। यदि भगवान गणेश को प्रसन्न कर लिया जाए तो जातक की दरिद्रता, धन की तंगी, कर्जदारी जैसी समस्या को तुरंत दूर कर देते हैं। आज के वीडियो में हम आपको गणेश जी और देवी लक्ष्मी को प्रसन्न करने के छह उपाय बता रहे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दर्शकों से निवेदन करते हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को चालू करें, जिससे चैनल के वीडियो आप तक तुरंत पहुंचते रहें। सबसे पहला उपाय आप बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार में से किसी भी वार को कर सकते हो। पहाड़ जैसे कर्ज को राई बना देने वाले ये उपाय बहुत ही प्रभावशाली और चमत्कारी माना जाता है। बुधवार के दिन सुबह नित्य क्रम से निवृत्त होकर सुबह सूर्योदय से पहले पहले आपको एक मुट्ठी काली राई लेनी है। फिर इस राई को अपनी मुट्ठी में लेकर घर के सारे सदस्यों के ऊपर से नौ नौ बार उसार कर आप उत्तर दिशा की ओर मुंह करके एक आसन बिछा के बैठ जाएं और इस मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र है ओम सर्व सिद्धि प्रदाय नमः, ओम सर्व सिद्धि प्रदाय नमः। इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। ध्यान रहे, एक मुट्ठी में आपको राई पकड़े रखना है और दूसरे हाथ में रुद्राक्ष या चंदन की माला से 108 बार ये मंत्र जाप करें। मंत्र जाप पूर्ण होने के बाद आप अपनी मनोकामना भगवान गणेश से कहें, कोई भी समस्या हो उसे दूर करने की प्रार्थना करें। बाद में इस राई को एक लाल कपड़े में बांधकर किसी भी गणेश मंदिर में जाएं या शंकर भगवान के मंदिर में जाएं या हनुमान जी के मंदिर में जाएं। वहां पर इस पोटली को किसी भी पेड़ पर टांग के चुपचाप घर आ जाएं। दर्शन नहीं करने, आपको टांग कर घर आ जाना है। इस प्रयोग से आपको अचानक धन की प्राप्ति होगी और आपकी जन्मों जन्मों की गरीबी दूर हो जाएगी, कर्ज से तुरंत मुक्ति मिलेगी और सारे कार्य सिद्ध होंगे और आपको सफलता मिलेगी। धन वृद्धि, व्यापार वृद्धि का सबसे बड़ा अचूक उपाय है। जिस काम को बोलकर ये प्रयोग करेंगे, जिस कामना को बोलकर ये प्रयोग करेंगे, वही कामना, मनोकामना तुरंत पूर्ण हो जाएगी। दूसरा उपाय है सवा सौ ग्राम साफ साबुत धनिया, सवा सौ ग्राम मिश्री और सवा पाव गुड़ को पीस लें या कूट कर इन तीनों चीज़ों का मिश्रण बना लें। फिर किसी गणेश मंदिर में जाके भगवान गणेश को इस मिश्रण का भोग लगाएं। फिर इस प्रसाद को सारे घर के सदस्य थोड़ा-थोड़ा ग्रहण करें और बाद में जो बचे वो किसी गाय को खिला दें या अपने हाथों से चटा दें। इससे माता लक्ष्मी और गणेश अति प्रसन्न होकर व्यक्ति को मालामाल करते हैं, व्यक्ति की हर इच्छा पूर्ण करते हैं। ये प्रयोग बुधवार को ही करना है। तीसरा उपाय है, मंगलवार की रात को तांबे के बर्तन में शुद्ध जल भर कर रख दें और बुधवार को सुबह उठते ही उस जल का पूरे घर में छिड़काव करें और थोड़ा ग्रहण करें। इस प्रयोग से घर की नकारात्मक ऊर्जा समाप्त होती है और भगवान गणेश का आशीर्वाद प्राप्त होता है और बुध ग्रह उन्नत होता है, व्यापारिक बाधाएं समाप्त होती है। चौथा उपाय है, बुधवार के दिन गणेश जी को सुबह शुद्ध घी और गुड़ का भोग लगाना अच्छा फलदायी माना जाता है। इसे माता लक्ष्मी की कृपा बरसती है। पांचवा उपाय, बुधवार के दिन घर के मंदिर या बाहर के मंदिर में जाकर भगवान गणेश को आठ अर्क या आग के फूलों की माला बनाकर अर्पण करने से माता लक्ष्मी घर में वास करती है। छठा और अंतिम उपाय, बुधवार के दिन यदि कोई किन्नर मिल जाए या उनके रहने के स्थान पर जाके उन्हें श्रद्धा अनुसार कुछ रुपए दान करें और आशीर्वाद स्वरूप उनसे एक या दो रुपए के सिक्के प्राप्त करें, फिर उन सिक्कों को घर के पूजा घर में रखकर धूप बत्ती दिखाएं। फिर उन सिक्कों को हरे वस्त्र में लपेटकर धन वाले स्थान पर रख दें। मान्यता है इस प्रयोग से व्यक्ति चमत्कारी रूप से उन्नति प्राप्त करता है और गणेश जी और लक्ष्मी जी दोनों की कृपा प्राप्त होती है। इसी के साथ हम आज के वीडियो से विराम लेते हैं। जय राम जी की, जय माता की।